नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में शाउमी MI11 Ultra vs. Xiaomi MI11 X Pro का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंध की बात करें तो MI11 Ultra में 6.47 इंच जबकी 11 X Pro में 6.44 इंच की लेंध मिलती है जोकी MI11 Ultra से कम है विट की बात करें तो MI11 Ultra में 2.94 इंच जबकी 11 X Pro में 3.01 इंच की विट मिलती है बात करें थिकनेस की तो MI11 Ultra में 0.33 इंच जबकी 11 X Pro में 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो MI11 Ultra में 234 ग्राम्स जबकि 11X Pro में 196 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही AMOLED की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो MI11 Ultra में 6.81 इंच जबकि 11X Pro में 6.67 इंच मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन MI11 Ultra में 1440 x 3200 और 11X Pro में 1080 x 2400 मिलता है Screen to Body Ratio MI11 Ultra में 91.35 प्रतिशत जबकि 11X Pro में 85.88 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो MI11 Ultra में 515 पिक्सेल प्रति इंच जबकि 11X Pro में 395 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्ज यानि विशेशता है की जो की Mobile Phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्ज कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें Man Camera की तो MI11 Ultra में 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera और आखिर में टेली फोटो देखने को मिलता है और 11X Pro की बात करें तो इसमें भी हमें 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera और आखिर में Macro Camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो MI11 Ultra में 10 different type के features मिल जाते हैं और 11X Pro की बात करें तो उसमें 9 different type के features मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो MI11 Ultra में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 6 different features मिलते हैं और 11X Pro में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 4 different features मिलते हैं अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले बात करें CPU की तो दोनों फोन में same ही 5 nanometer है GPU दोनों फोन में same ही Adreno 660 देखने को मिलता है chipset दोनों फोन में same ही Qualcomm Snapdragon 888 मिलता है बात करें RAM की तो MI11 Ultra में 12 GB की RAM मिलती है जिसमें 8 GB, 8 GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो MI11 Ultra में 256 GB की storage मिलती है जबकि 11 X Pro में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 128 GB, 256 GB storage मिल जाती है expandable memory दोनों फोन में नहीं है operating system दोनों फोन में Android V11 देखने को मिलती है बाटरी MI11 Ultra में 5000 mAh जबकि 11 X Pro में 4520 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं colors की बात करें तो MI11 Ultra में 2 colors जबकि 11 X Pro में 3 colors option मिलते हैं सब information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो जोकि 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 49,499 रूपीज 8 GB RAM 256 GB storage के साथ 34,999 रूपीज में मिलते हैं दोस्तों अब बात करते हैं प्रांज और कॉन्स यानि की फाइदे और नुकसान की तो दोनों फोन में 4 फाइदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है फाइनली बात करें हैं result की तो डिस्पले में दोनों फोन सेम ही है main camera में 11 X Pro आगे है front selfie camera में दोनों फोन सेम ही है performance में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Vivo X60 Pro है दूसरा Vivo X60 Pro Plus है तीसरा Samsung Galaxy S20 FE 5G है और लास्ट कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Vivo X70 Pro Plus है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना